मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज धर्मदास का एक पद लेने जा रहे हैं। धर्मदास कबीर साहब के शिष्य हैं। इनका जन्म 1423 ईस्वी में हुआ और 1543 ईस्वी तक धर्मदास ने साधना और समाधि के बड़े प्यारे गीत गाए हैं। कहते हैं धर्मदास, सतनामै जप जग लड़ने दे। अक्सर लोग पूछते हैं कि संसार में इतना दुख है, क्लेश है, ईर्ष्या है, द्वेष है, पीड़ा है, संताप है, ऐसे में हम राम का भजन कैसे करें? ऐसे हम केवल अपने स्वार्थ के विषय में कैसे सोचें? ऐसे में हम केवल अपने विकास के विषय में कैसे सोचें? संतों की दृष्टि बड़ी अद्भुत है। संत कहते हैं कि संसार ऐसा है। एक संसारी की दृष्टि है कि कैसा होना चाहिए और संत की दृष्टि है कैसा है। संसारी सोचेगा ऐसा होना चाहिए, संत कहता है ऐसा है। संत के लिए कोई चीज़ समस्या नहीं है, संत के लिए कोई चीज़ प्रॉब्लम नहीं है। चुनौती हो सकती है, परिष्कार संत भी करता है, अस्वीकार नहीं करता। और संसारी परिष्कार की कम सोचता है, अस्वीकार की ज़्यादा सोचता है। एक संसारी वो है जो शिकायत से भरा रहता है, एक संत वो है जो अहोभाव में सदा जीता है। उसी बात की ओर इशारा करते हुए कहते हैं धर्मदास कि जगत में हमेशा से क्लेश रहा है। जड़ चेतन गुण दोष में विश्व किन्ह करतार, गोस्वामी तुलसीदास जी ऐसा कहते हैं कि यह संसार द्वंद्वों से निर्मित है। यहाँ सुख है तो दुख है, दिन है तो रात है, सफलता है तो असफलता है, सुख है तो दुख है। यह संसार ऐसा है, इसलिए संत के लिए कोई समस्या नहीं है। संत कहेगा बस ऐसा है, तुम्हारे सामने विकल्प है, तुम चाहो तो आनंद में रह सकते हो। इसको एक नए अंदाज में सुनो। संत बताते एक शब्द ओंकार सुनो, हम पढ़ते हैं शब्द कथा कहने के लिए। इश्क नहीं जो कर सकते वे काफिर हैं, मजहब की सारी बातें लड़ने के लिए। यही मजहब है जिसके नाम पर इतनी लड़ाई भिड़ाई है, लोग इतना लड़ते हैं, और यही मजहब है जिसकी गंगा में डूब करके संत आनंदित रहता है। मजहब की शिक्षाएं अवतारों ने दी, पैगंबरों ने दी, संतों ने दी, इसलिए कि लोग शांति से रहें, और उसी मजहब के नाम पर लोग सबसे ज़्यादा लड़ाई कर रहे हैं। इसलिए कुछ भी दो, बढ़िया से बढ़िया औषधि तुम इस संसार को दो, वही औषधि संसार विष की तरह उपयोग कर लेता है।
इसलिए कहते हैं धर्मदास, सतनामे जप, तुम क्या करो, तुम सतनाम को जानो, तुम ओंकार को जानो, तुम ओंकार के सुमिरन में जीना शुरू करो, तुम ओंकार की समाधि में जीना शुरू करो, तुम आनंद में जीना शुरू करो। तुम इस फिक्र में मत रहो कि संसार में कितनी पीड़ा है, संसार में कितना संताप है, संसार में जब तक संसार का सारा दुख न समाप्त हो जाए हम कैसे राम का भजन करें। कहते हैं धर्मदास, सतनामे जप जग लड़ने दे, यह संसार कांट की बारी, अरुज सरुज के मरने दे। ये संसार एक फुलवारी है, यहाँ फूल भी हैं और कांटे भी हैं, और लोगों का चुनाव है। अगर तुम चाहो तो फूलों की खुशबू लो, फूलों को चुनो, अथवा तुम्हारा चुनाव है कांटों में उलझ जाओ। जिसके लिए सूरदास कहते हैं, यह संसार फूल सेमल को सुंदर देख लुभायो। यह संसार कैसा है, बड़ी सुंदर उपमा संतों ने दिया है कि जैसे सेमल का फूल है, उसको देख करके तोता बड़ा लुभाता है कि जब फूल इतना सुंदर है तो फल कितना सुंदर होगा। और जैसे ही वह फल होता है और उसमें चोंच मारता है तो नीचे से रुई निकलती है और उसकी रुई में उसका चोंच फंसता है और फिर रोता है, चिल्लाता है, दुखी होता है। ऐसे ही संसार के भोग हैं, हम उन भोगों में सुख की कामना करके उसमें उलझते हैं और अंततः फंसते हैं, रोते हैं, बिलखते हैं, चिल्लाते हैं, दुखी होते हैं। कहते हैं धर्मदास कि यह संसार कांट की बारी, अरुझी सरुझी के मरने दे। और अगर लोग इस तरह जा रहे हैं पदार्थ की ओर, भोगों की ओर, वासनाओं और तृष्णाओं की ओर, और उनको पीड़ा मिलती है तो तुम क्या कर सकते हो? ये उनका चुनाव है। तुम राम की तलाश में जाओ, लोग काम की तलाश में जाते हैं तो जाने दे। तुम योग की तलाश में जाओ, लोग अगर भोग में उलझते हैं तो उनको उलझने दे। जिसके लिए दरिया साहब कहते हैं, राजस्थान के दरिया साहब, दरिया गैला जगत को क्या खींचे सुलझाए। इस पागल जगत को क्या सुलझा करके तुम करोगे? सुलझाया सुलझे नहीं, सुलझ सुलझ उलझाए। सुलझाते रहो तुम और लोग फिर उलझने को तैयार हैं। लोगों को सुखी बनाने की तुम कोशिश करो, उनकी दृष्टि बदलने की कोशिश करो, और फिर लोग अपने अहंकार की गर्त में गिरने को तैयार हैं, फिर लोग अपनी वासनाओं के गड्ढे में गिरने को तैयार हैं। जो गड्ढे में जाने को तैयार है, तुम कितना भी उसका हाथ थामो, वो कहाँ बच पाता है, वो गड्ढे में ही जाता है। कहते हैं धर्मदास, हाथी चाल चले मोरा साहब। कबीर साहब के लिए कहते हैं कि मेरा गुरु हाथी की चाल चलता है, वो चिंता नहीं करता। और संतों के लोग आलोचना करते हैं, संतों को गलत बताते हैं, संतों को पीड़ा देते हैं, संतों को कष्ट पहुंचाते हैं, लेकिन संत तो जानता है कि उसने परम निधि को पा लिया है, संत तो जानता है कि उसने परम आनंद गोविंद को पा लिया है, इसलिए वो हाथी की तरह चलता है। किसी हाथी को चलते हुए देखो, उसके पीछे कुत्ते भूंकते हैं और हाथी देखता तक नहीं है। कभी-कभी मैं सोचता हूँ कि हाथी को देख तो लेना चाहिए कि कौन भूंक रहा है, लेकिन वो अपनी मतवाली चाल से चलता रहता है और बिल्कुल चिंता नहीं करता है कि कुत्ते उसको भूंकते हैं तो भूंकने दो। हाथी चाल चले मोरा साहब, इसको एक नए अंदाज में सुनो। है शिकायत नहीं कोई मुझे जमाने से, फ़र्क पड़ता नहीं किसी के आने जाने से। मेरे बारे में कोई शख्स सोचता है क्या, मेरा रिश्ता तो है साकी से वो पैमाने से। कोई देता है भला साथ उम्र भर को कहाँ, कौन रहता है संग लौट कर मैं खाने से। फूल के साथ मिले शूल का भी कर शुक्रिया, असली मतलब तो है महबूब को रिझाने से। तू अपने महबूब गोविंद को रिझाता चल, लोग कुछ भी तुम्हारे बारे में कहते हैं इसकी तू जरा भी फिक्र मत कर, तू जरा भी चिंता मत कर, तू सुमिरन की फिक्र करो, तुम समाधि की फिक्र करो। जगत क्या तुम्हारे बारे में कहता है या जगत क्या करता है, ये तुम्हारी चिंता का विषय नहीं होना चाहिए। एक संत और राजनेता में यही फर्क है। राजनेता हमेशा दूसरे के बारे में सोचता है, दूसरे को परिवर्तित करने के बारे में सोचता है, दूसरे को रूपांतरित करने के बारे में सोचता है, और संत हमेशा आत्म रूपांतरण की बात करता है। और जो लोग संत से जुड़ते हैं उनको भी एक ऐसी दृष्टि देता है। कहते हैं धर्मदास, हाथी चाल चले मोरा साहब, कुतिया भूखे तो भूकने दे। अगर कुत्ते भूकते हैं तो उनको भूकने दो। जगत अगर कुछ भी कहता है तुम्हारे बारे में उसकी तुम चिंता मत करो। तुम अपने गोविंद की फिक्र करो, तुम अपने ध्यान की फिक्र करो, तुम अपने सुमिरन की फिक्र करो, तुम अपनी समाधि की फिक्र करो। जिसके लिए संत नामदेव कहते हैं, मैं बौरी मेरा राम भतार। कहते हैं कि अगर तुम्हें सुनना है तो ठीक से सुनो, मैं पगली हूँ और मेरा प्रियतम, मेरा दूल्हा, मेरा गोविंद है। और रचि रचि ताकऊ करो श्रृंगार। अगर मुझे श्रृंगार करना है, अपने जीवन को सजाना है तो केवल अपने राम के लिए सजाना है। और भले निंदौ भले निंदौ भले निंदौ लोग, लोग अगर मेरी निंदा करते हैं तो करते रहें। तन मन राम पियारे जोग। ये मेरा तन, ये मेरा मन, ये मेरी ज़िंदगी राम के प्यार के लिए है और मैं राम को प्यार करने में ही अपनी ज़िंदगी को लगा दूंगा। बाद विवाद काहू सो न कीजै, रसना राम रसायन पीजै। ये साधु की ज़िंदगी होनी चाहिए, ये साधक की ज़िंदगी होनी चाहिए। क्या वाद विवाद करना, लोग बुरा कहते हैं तो कहने दे, भला कहते हैं तो करने दे। क्या सिद्ध करना है लोगों को, अंधों को क्या समझाना कि सूरज उगा हुआ है। और उस्तति निंदा करे नर कोई, नामे श्रीरंग भेटल सोई। कोई स्तुति करे कि कोई निंदा करे, अरे नामदेव को तो श्रीरंग गोविंद मिल गया, राम नामदेव मजे कर रहा है, अब नामदेव को क्या फिक्र है। कहते हैं धर्मदास, यह संसार भादों की नदिया, डूब मरे तही मरने दे। अब भादों में नदी में बाढ़ आएगी, अब संसारी सोचेगा कि बाढ़ तो नहीं आना चाहिए, संत कहेगा बाढ़ है, भादो आया है, भादों का महीना और पानी पड़ेगा और बाढ़ आएगी। तो अगर किसी का चुनाव है भरे भादों में और नदी में जाएगा और कोई डूबता है तो तुम किसको किसको रोकोगे? लोग डूबते हैं तो उनको डूबने दो। हाँ, तुम अपने लिए अपनी दृष्टि रख सकते हो कि नदी में बाढ़ आई है तो अभी बाढ़ में तुम मत जाओ, तुम किनारे रहो, जब बाढ़ उतर जाएगी तो नदी में स्नान करने का तुम आनंद लोगे।
जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, भंवर जाल बगुजाल है, बूढ़े बहुत अचेत, कह कबीर तिन बाच हैं जिनके हृदय विवेक। एक तो संसार का जाल है, ऊपर से बगुलों का जाल है, तथाकथित पंडितों और संतों का जाल है, बचना बड़ा मुश्किल है। लेकिन तुम्हारे भीतर अगर प्रज्ञा है, तुम्हारे भीतर अगर विवेक है, तो निश्चित ही तुम इस भंवर जाल को पार कर सकते हो। इस संसार के जाल से, इन बगुलों के जाल से तुम मुक्त हो सकते हो। कहते हैं धर्मदास, धर्मदास के साहेब कबीरा, कबीर मेरे गुरु हैं, कबीर मेरा साहब है। और ऐसी ही दृष्टि तुम्हें होनी चाहिए। तुम अपने गुरु से नाता जोड़ो, तुम अपने गुरु के कहे अनुसार चलो। संसार अपने मन के अनुसार मनमुखी होकर चलता है, निगुरा होकर के चलता है, तो संसार को अपने ढंग से जीने दो। कहते हैं धर्मदास कि धर्मदास के साहेब कबीरा, मेरा साहेब कबीर है, मेरा गुरु कबीर है, जैसा वो कहता है वैसा मैं करता हूँ। और पत्थर पूजे तो पूजने दे, और संसार अगर पत्थर को पूजता है तो उसको पूजने दो। लठ लेकर के उसके पीछे मत पड़ जाओ कि कहाँ मंदिरों में जा रहे हो, कहाँ मस्जिदों में जा रहे हो, कहाँ चर्च में जा रहे हो। ये उसकी स्वतंत्रता है, ये उसका विकल्प है। तुम अपने विकल्प के अनुसार चलो, तुम अपनी दृष्टि के अनुसार चलो। तुम गुरु से नाता जोड़ो। लोग मंदिरों से नाता जोड़ते हैं, मस्जिद से नाता जोड़ते हैं, तो उनको जोड़ने दो। जिस बात को कबीर साहब कहते हैं, साधो देखो जग बौराना, सांच कहो तो मारन धावे झूठे जगपतियाना। हिंदू कहत है राम हमारा, मुसलमान रहमाना, और आपस में दो लड़ मरत है, मरम कोई नहीं जाना। बहुत मिले मोहि नेमी धर्मी, प्रात करे स्नाना, और आत्म छोड़ पखाने पूजे तिनका थोथा ज्ञाना। आसन मारे दिम्ब धर बैठे, मन में बहुत गुमाना, और पीतर पाथर पूजन लागे, तीर्थ व्रत भुलाना। ऐसे ही लोग भूले हुए हैं, आपस में लड़ रहे हैं, मर रहे हैं, खप रहे हैं। लेकिन साधक अपने गुरु के कहे अनुसार परमात्मा की यात्रा करता है, नाम से जुड़ता है, नाम के सुमिरन में जीता है, नाम की समाधि में जीता है। तुम भी ऐसे ही किसी कामिल मुर्शिद से अपना नाता जोड़ो और उसके कहे अनुसार परमात्मा की यात्रा पर चढ़ो, गोविंद से नाता जोड़ो। यही सहज योग है। हरिओम तत्सत।
Knowledge.